है हलो इस्वाइंस वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल प्रोफेसर शुभम तियारी जहां पर प्रोवाइड होता है हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितनी भी आपकी सब्जेक्ट हैं उसके स्लेबर्स पेपर पैटन और मोस्ट इंपॉर्टन कोस्टन की वीडिय क्या हो मतलब लास्ट प्रैक्टिकल अगर इसके बाद भी बच्चों की डिमांड आएगी तो लेक्षर लेकर आएंगे अधर्वाइज मुझे लगता है इसके बाहर इन्वेंट्री टैनों पर रिशो का टॉपिक नहीं बनेगा क्लियर है बात करेंगे आपका टॉपिक देखो यहां पर जो प्रीबियस क्लास देखके बच्चे आया है वो तो समझ गया होंगे प्रीबियस क्लास में इसका भी फॉर्मूला मैंने पहले क्लास में करा दिया तबही तीवाइज बीकॉम कॉंस क्लास में पूछा गया है सर एयर है 2014 क्लियर देखो और लड़ी जैसे मैंने आप लोग को प्रामिस किया टीवाइबी कॉम क्लास आप लोग का टॉपिक होने के बाद प्रीबियस यह जितना भी कॉश्चिन पेपर मेरे पास अविलेबल है क्लियर है चलिए स्टार्ट करते हैं आज का कुश्चन हर एक बच्चे को एक आइडिया चल गया है तो देखो इदर दो तरीके से आप कर सकते हो एक तो माटिरियल एक फाइंड आउट कर लो पास अविलेबल लो बट मुझे लगता है कि अगर यह तरीके का टॉपिक आता है ताइम बचाना है तो सबसे पहले देखो इसको साइड में कर दो इसको साइड करो क्लियर है अगर मैं आपसे पूछ हूँ अब क्या find out करने जा रहे हूँ पहला पहला find out करने जा रहे है sir inventory turnover ratio inventory turnover ratio of material 1 & 2 material 1 & 2 का है clear है पहले format लिए देखे बात में question से देखे solve करेंगे अगर मैं बात करूँ पहला पहला यहां पर आजाएगा sir particular clear है material आपका 1 अगर आपका material second clear है बिल्कुल clear होना चीए हर एक बच्चे गा लाइन थोड़ा सा और बढ़ा लूआ चले clear है I hope पर एक बच्चे का clear है format देखो जब आप format इस्टार्ट करोगे तो आपका सबसे पहले आता है step 1 step 1 क्या रहेगा अगर मैं आपसे पूछो stock turnover ratio या free inventory turnover ratio का formula गयाता sir cogs divide by average stock it means पहले हम लोग find out करेंगे sir cogs का concept पहले find out आप क्या करोगे step 1 की अगर मैं बात करो step 1 की जब मैं बात करता हूँ पहले आप क्या find out करोगे सिर्फ find out step 1 में करना है cost of goods sold अगर मैं आपसे cogs का formula पूछो तो आपको अब तक याद हो जाना चाहिए sir cogs का formula बोलता है purchase, purchase में sorry purchase नहीं पहला हमारा क्या आएगा पहला आपका आएगा opening stock पहला क्या आता है sir हमारा opening stock इसमें आप add करते हो purchase and minus करते हो closing stock तो कुछ बच्चे भोलेंगे sir direct expenses किदर गया तो यहां पर इस topic में हमारा तीनी concept है direct expenses दिया नहीं है तो लिख के कोई benefit नहीं है अधर में आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो कोई problem नहीं opening stock में क्या add करते हो आप purchase और क्या list करते हो आप sir closing stock जिससे आपको क्या मिल जाएगा अगर मैं आप से पूछू का आपको क्या find out मतलब क्या मिलता है यहां पे अगर मैं बात करूँ क्या मिलता है आपको मिल जाता है sir cost of goods sold यही मिलेगा न total बिल्कुल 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 यही मिलना चाहिए यही मिलेगा बिल्कुल clear पहले format अब लिख ले रहा हूं उसके बाद आगे बात करेंगे step one आपका complete हुआ step one में आपने find out कर लिया sir cogs means cost of goods sold अभी value यहां पर put up करके answer find out कर लेना है उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपका step two क्या होगा step two होगा step two step two step two क्या आएगा step two आएगा step two आएगा stock क्यों कि formula तो यही था cogs divide by average stock and average stock का अगर मैं formula की आप से बात करूँ तो आपको याद होगा average क्यों का मतलब होता है sir opening stock opening stock में plus कर दो आप closing stock and divide by two यह formula था यह divide करने के बाद आपको जो मिलेगा value मिलने वाली है वो क्या मिलेगी अगर मैं आपसे पूछू क्या मिलने वाली है value मिल गया आपको average stock किसी बच्चे को कोई doubt कोई confusion इसमें बिलकुल नहीं होनी चीह कोई doubt कोई confusion नहीं होनी चीह क्लियर है average stock अगर मिल गया तो easily आप find out कर सकते हो आपका third step step third step third क्या था sir topic हमारा जो भी है क्या topic है अगर मैं आपसे पूछू topic क्या है topic है sir inventory inventory turnover ratio clear है formula है sir 2 divided by 1 मतलब 2 मतलब क्या है आपका sorry 1 divided by 2 1 पहला आपका COGS है न आपका क्या formula है sir 1 divided by 2 1 क्या था आपका COGS divided by 2 2 क्या है आपका average stock और इस तरीके से आपको मिल जाएगा inventory turnover ratio clear है यह प्या जाएगा ना inventory turnover ratio easily divide करके आप लिख सकते हो clear है चलिए value put up करके पहले answer find out करते हैं हम दो value put up करते हैं question और में साहिड ले लो इधर पर step 1 COGS COGS का formula opening stock plus purchase plus closing stock material 1 की बात करो material 1 5 lakh आपका opening stock है तो opening stock में आपका value put up करो 5 lakh की add कर दो purchase, purchase की बात करो net purchase clear question में तो 42 lakh तो आप add करो 42 और फिर minus कर दो closing stock closing stock कितना दिख रहा है 3 lakh तो देखो यह तो simple सी calculation है 42 plus 5 कर दो 47 47 से 3 minus करो 44 lakh आएगा clear है, बिल्कुल simple topic दा, material second का मैं बुलो find out कर सकते हो, देखो opening stock कितना दिया sir opening stock देखे रहा है 20 lakh मैंने बुला value put up करो, plus purchase की बात किया sir, purchase है 50 lakh मैंने बिल्कुल plus plus किया हो गया 70, 70 मैंसे closing minus कर तो closing आपका है sir 16 तो it means आपका यह आएगा 54, 54 lakh clear है I hope clear 50 plus 2 होगे, आपका 70, 70 मैंसे 16 minus कर दो आपका 54 lakh आगे, clear किसी बच्चियों को कोई doubt, कोई confusion नहीं होना चीए आगे बात करेंगे, step 2 आप क्या बोला, अब दो कोईदर, cogs का मतलब benefit अब को है, cogs आपके लिखते है, average stock क्या बोला, opening stock plus closing stock, question फिर से आप जड़ा देखो, opening कितना है आप यहाँ पिस यहीं से देख लो आप, पहले material का सर 5, तो मैंने बोला, लिख दो आप, plus closing कितना 3, 5 lakh plus 3, divide by 2, तो 5 plus 3 हो गया, 8, 8 divide by 2 करोगे तो आपका जाएगा 4 lakh, आपके बास जगा इनफ रहेगा, तो बहुत proper तरीके से gap रखना ताकि clarity थोड़ा सा दीखे, second मैं बात करूँ आपका, opening plus closing कितना है, opening से 20 है, तो मैंने बोला 20 लिख दो, plus closing आपका 16 लिख दो, और divide by 2 कर दो, तो 20 plus 16 हो गया, 36, 36 का half कर दो, 18, it means आपका ये आगया, 18 lakhs, clear है, देखो, बहुत simple topic दा, सिर्फ question से आपको details देखे पढ़ने हैं थी, value put up करना था हो गया, step 3 को easy तरीके से आजएगा, 1 divided by 2, 1 कितना है, 1 है सर 44, मैंने बोला value put up करो, 44 divided by 2, 4 lakh, second की जब मैं बात करूंगा, 54, 54 lakh divide by आपका, 18, clear है, calcute out, divide दो 4, वंजा 4, 11 times, अनि ये divide दोगे, 3 times, clear है, I hope for एक बच्चे का concept clear है, बड़ ध्यान देखना आपको यहापे question में और extra चीज भी पूचिए, ध्यान दो अगर question को, question में मैंने क्या बताया था, यहाँ पी ध्यान दो अगर, यह तो आपने find out कर लिया, material turn over issue में आपका यही सहीं concept of the ease of these material and expenses in number of days, the average inventory held, तो मैंने यहाँ पी देखो, आप नीचे आपको एक्जाम में लिखना है बड़ मैं यहाँ पी करके दिखा दे रहा हूँ, ताकि आपको question भी सामने देखता रहे, clear है? चले, question आप देखो यहाँ पी सामने, क्या बोला गया था? expenses, expenses in number of days, the average inventory held, the average held. अगर मैं आपसे formula, पूछे, formula क्या था? तो मैंने बोला था, बहुत simple सा formula है, 365 days, एक average count किया जाता है, 365, अगर हमारा leap year को हटा दो, क्योंकि leap year में आपका 366 आता है, तो leap year को आप इग्नोर करते है, 365 days लेते हैं, divide by, inventory, divide by, inventory, turnover ratio, ये आपका formula है, अगर मैं 1 की बात करो, अगर मैं 1 की बात करता हूँ, तो 1 का ध्यान से देखो, 1 का, क्या हो जाएगा formula से, 365, divide by, inventory, turnover ratio, 1 का क्या है, 1 का बताओ, यहाँ पे, 11, तो आप यहाँ पे value put up करो, 11, अगर मैं second का आप से पूछू, 365 ये तो common ही रहेगा, divide by क्या करो, second, 3 है, तो 3, kelsey उठाओ, और दोनों का divide करके बताओ, कितना आ रहे है, 33.18, चलिए, first का कितना आ जा, या आप का days, इसको आप round figure भी कर सकते हो, 33.8, means आप लिख सकते हो, 34 days, क्योंकि days को basically point में तो लिखा नहीं जाता, 1.8, 33.18, तो 33.18 जब बात होगी न, 1.8 इसका मतलब ये 33 days, अब ध्यानक न, exam में करके लिख देना, और करके, क्योंकि days को हम लोग point में ने represent कर सकते हैं, तो उसको round figure करना है, चलिए, इसको divide तो बताओ कितना आ रहे है, 6, 6 means 6, 7 days, और अगर मैं आपको बूलू भई, इसको option करके दिखाओ दो, तो ये 122 days दिखाओ कि आप, कैसे 122 days दिखो आप ए, 121.6, अगर point के बाद 5 या 5 से जादा है, तो ये एक date को बढ़ा दो आप, 5 से कम दिख रहा है, 1 दिख रहा है, तो इसलिए मैंने date को नहीं बढ़ा है, मिंस day आपका नहीं बढ़ेगा, वही concept रहेगा, तो आप exam में ध्यान रखना है, ये मैंने जिसा बताया, ये दोनों answer exam में लिख देना, नंबर कट करने का examiner को चांसे नहीं मिलेगा, कुछ, clear है, देखो ये question मैंने आपका previous year का करा दिया, I hope inventory turnover ratio जो बच्चों ने प्रैक्टिस नहीं किया होगा, तो कर लेंगे, क्योंकि important concept है, पूछा भी जाता है, कोई भी concept आपके cost accounting से miss नहीं होना चीग, जितने भी concept है आपको पढ़ के होना चीग, Inventory turnover ratio में इसके बाहर मुझे नहीं लगता, कोई types बचता है, या फिर किसी types का और question किसी भी, जिसे आपका EFF class भी हो जाता है, उसमें भी नहीं पूछे, जो type previous लेया था, उनके exam में आया था, या आप लोग के exam में आया है, तो इसी label का question अगर inventory turnover ratio पूछाएगा, तो यही label लगती है, तो वीडियो को लाइक करना अच्छे चो कमेंट आइड करो, और जितना ज्यादा possible हो सके channel का link हमारे commerce section वाले बच्चे को share करते रहो, ताकि उनको इस channel के through बहुत बड़ा advantage मिल सके, तो चलिए, मिलेंगे next class में जापे हम लोग बात करेंगे, आपके remaining बच्चे Thank you so much.